दोस्तो नमस्कार आपको सागता आमारी यूटूब चैनल एजे तंतर जिकिस्ता में दोस्तो आज मैं एक उपाय बताऊँगा आपको उपाय क्या है? इस्तरी वसी करना ये बहुत ही जबरदस्त और बहुत ही कमान का उपाय है इतना जब्रदस उपाय है कि इस उपाय को करने से ये कभी फेल नहीं जाता और ये थोड़ा कठिन उपाय है इतना कठिन भी नहीं है जो आप करना सबो करना क्या है आपको सनिवार के दिन सनिवार के दिन जब किसी भी ब्यक्तिकी मौत हो जाए या गंगा घाट पे आपने देखा होगा बहुत सारी चिताएं जलती हैं जब चिताएं जलती हैं जब वो लोग छोड़ के चले जाती हैं उसको तो उसमें से दो तीन कोईले की जलते हुए जलता हुआ कोईला निकाल के ले आओ कैसे भी लेके आओ, उसके साथ लेके जाओ मचली का तेल, साथ में रखके ले जाओ एक डबी में छोड़ा सा, दो-तीन कोईले जलते हुए कोईले आप निकालो, उनको किसी प्लेट में रखो, उपर से मचली का तेल डाल दो, जिससे वो बुज्या है, बुज्यने के बाद आ उनको मचली के तेल में ही भेगो कर, थोड़ा सा मचली का तेल जादा डबोना नहीं, थोड़ा सा मचली का तेल उसमें किसी डब्बे में डालके, कांच का बरतन हो, उसमें डालके, चोड़ा, चोड़े, मुंका, गिलास में रख दो, उसमें रखने के बाद रख दो, उसको उठाओ, तीन चार या दो, एक जो भी है, एक टुकडा, दो टुकडा, तीन तुकडा, कितना भी उठा सको, उठाके लेकि आओ, उसे मशली के तेल से भिगो कर बुजादो, बुजाने के बाद उसे किसी कांच के बरतन में रखो, ऊपर से थोड़ा सा मशली केते और ड दाले के बाद साथ दिन तक उसे रखा रहने के बाद साथ वे दिन, आठ वे दिन, साथ वे दिन या आठ वे दिन, आप उसको निकालो, निकाल के उसको पीसो, पीसने के बाद पौडर कर लो, पौडर करने के बाद उसको किसी डबी में भर के रख लो, समझ लो ये बहुत ही क पाउडर निकालो निकालने के बाद दो बार कहोगे वसम वसम मतलब वसम है वसम है मतलब वसम वसम करते हुए उसके सर पर डाल दो किसी के भी जिसके भी जिसको भी आप चाहते हो जो जिसको भी वसम करना चाहते हो उसको उस कोईले की जो कोईले का पाउडर बना के तयार किय बस तुरंत के तुरंत वो वश मैं हो जाएगा। आज नहीं तो कल उसका रिफ्लाई आएगा बोलेगा जू भी बोलना होगा। दो ये है क्रिया भहत ही कमाल की बहुत जबर universal जो तंत-से तंतr सास्तर में बहुत ही YANTRA COR अच्छी लगी होगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक करना और शेयर कर देना ठीक है चलते हैं ख्याल रखना अपना